हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो चलिए आ जाइए, हम ट्रेड करते हैं शुरू। यहाँ पे सेंसेक्स ने फ्लैट ओपन होकर नीचे चलना शुरू किया, फिर अचानक से अपसाइड का मोमेंटम कर दिया। अब देखिए सेंसेक्स का तो बनता है क्योंकि एक्सपायरी में थोड़े बहुत तो मार्केट ऐसी बातें करता रहता है। निफ्टी बैंक की बात करें तो ये बे बेवजह ही परेशान हो रहा है सेंसेक्स को देखकर। कोई बात नहीं, ये भी चलेगा अपना। तो हमें क्या करना है, पुट साइड का मार्केट के अंदर ट्रेड यहाँ पे लेना है। इक्यावन चार सौ का मैं पुट ऐड कर लेता हूँ नौ सौ क्वान्टिटी के साथ, और इक्यावन तीन सौ का भी पुट ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे भी सेम क्वांटिटी बाय करेंगे, कुछ क्वांटिटी इंक्रीज़ कर लेते हैं क्योंकि नॉर्मली मार्केट के अंदर मोमेंटम हो नहीं रहा। थोड़ा बहुत मॉर्निंग के अंदर देखिए अचानक से मोमेंटम वगैरह में भी आ जाए, लेकिन उसके बाद ज़्यादा मोमेंटम हो नहीं रहा। तो हम यहाँ पे क्या करें, कुछ एक्स्ट्रा क्वांटिटी रख लेते हैं। तो इक्यावन दो सौ का भी हम पुट ऐड करेंगे। देखिए अगर में मरेंगे तो एक में मरेंगे, दो में मरेंगे तो तीन में भी चलने देते हैं, ठीक है। तो वैसे कोई बात नहीं है डरने वाली। इक्यावन दो सौ का भी अपना पुट ले लेते हैं। उसके बाद अपना एटी टू थाउजेंड का, या फिर थोड़ा अभी तो मार्केट ऊपर आ गया, यहाँ पे हम 800 क्वांटिटी बाय कर लेते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं कि सेलिंग साइड का ट्रेड हमने मार्केट के अंदर क्यों लिया है, इसमें पैसा बन सकता है या फिर नहीं बन सकता, किस प्रकार की प्रोबेबिलिटी मार्केट बना के हमें दे रहा है। अभी देखिए इस चार्ट में तो आपको बताइए वही हाल है कि ऊपर जा रहा है मार्केट, लेकिन ओवरऑल इन दो चार्ट को देखिए हमें क्या नज़र आया मार्केट के अंदर कि गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद ऊपर चला गया, गैप ओपन हुआ, इसके बाद नीचे आ गया। तो हमें इन दोनों चार्ट में कोई फैसला नहीं कर पाएंगे मार्केट एक्चुअल में करना क्या चाहता है। लेकिन एक बात यहाँ पे हम पकड़ सकते हैं कि जो लास्ट में मोमेंटम हुआ ना, वही मोमेंटम हमारे काम आ सकता है। कैसे काम आ सकता है कि मार्केट ने देखिए ऊपर जा रहा था, गैप ओपन हुआ, लेकिन उसको घुमा दिया। तो घुमाने के कारण क्या हुआ, यहाँ पे जो सेलर था ना उसके पास एक ठीक ठाक पैसा मार्केट के अंदर हो सकता है, क्योंकि घुमाकर लाया ना मार्केट, गैप ओपन हुआ, अब ये नीचे से ऊपर लेकर आ रहा है तो इसके पास भी पैसा अच्छा हुआ, इसकी ऐसी नहीं कि पैसा नहीं इसके पास, लेकिन पैसा हो सकता है, लेकिन इसने भी मार्केट को घुमाया है, ये बात हमें नोट करनी चाहिए। उसके बाद ये जो मार्केट है ना, ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो मार्केट सौ पॉइंट में घूमा है, तो इसमें कुछ लोगों ने बाय कर रखा हुआ, कुछ लोगों ने सेल कर रखा हुआ, दोनों साइड के ट्रेडर यहाँ पे बैठे होंगे। लेकिन मार्केट ने क्या दिया, गैप डाउन दिया। तो गैप डाउन में प्रोबेबिलिटी किसकी बनती है कि बायर मार्केट के अंदर ट्रैप ज़्यादा होगा। जो यहाँ पे सेलिंग करके बैठा है या फिर जो अच्छा सेलिंग करके बैठा है ना, अच्छा ट्रेडर जो बैठा है, वो इक्यावन पाँच सौ तक अपनी पोजीशन वगैरह बिल्कुल भी कट नहीं करने वाला। अब आप ये बोलो सर ये ऊपर कैसे आ गया मार्केट। पहली बात तो देखिए ये भी एक ऑपरेटर हो सकता है जिसने मार्केट को ऊपर ले जाने की कोशिश किया होगा, तो वही ऑपरेटर यहाँ पे अपना पैसा लगा रहा है कि चलो गैप डाउन तो ओपन हो गया, चलो मैं ऊपर मार्केट को ले जा ले जाता हूँ, क्योंकि ऑपरेटर एक नहीं होता, काफ़ी लोग होते हैं जो एक साइड से पैसा लगाते हैं, फिर दूसरी साइड से पैसा लगाते हैं, अपना अपना ट्राई करते हैं। जैसे हम ट्राई करते हैं ना कि कभी कुछ कर लिया, कभी कुछ कर लिया, वैसे वो ट्राई करते हैं कि चलो देखते हैं अभी तो बच जाएंगे, तो वैसा ही उनको बचाने की कोशिश होती है। लेकिन हमें किसके पास जाना है, जिसके पास थोड़ी स्ट्रेंथ नज़र आ रही है। तो हमें जो लास्ट में मोमेंटम है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो बायर हैं वो कहीं ना कहीं ट्रैप होने वाले हैं, जो ऑपरेटर है उसके भी अपोजिट में मार्केट ओपन हो चुका है। इसके साथ साथ देखिए ये जो मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम आया ये ऑपरेटर इसलिए करने देता है ताकि जो आसपास के जो सेलर है ना, जो यहाँ पे सेलिंग करके गए हैं, मे बी किसी ने यहाँ पे सेलिंग कर लिया होगा, तो उनका मार्केट प्रॉफिट वगैरह बुकिंग करवा दे। एक बार वो निकल जाएंगे ना, फिर वो कुछ ना कुछ दोबारा से ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे, तो दोबारा से ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे तो फिर मार्केट के अंदर पैसा आएगा, तो फिर पैसा आएगा तो ऑपरेटर पैसा बनाएगा। तो कहीं ना कहीं हमें यहाँ पे क्लियर नज़र आ रहा है कि जो अपर साइड का सेलर है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगले दिन उसने गैप डाउन भी मार्केट को दिया है। ये जो आपको अपसाइड का मोमेंटम नज़र आ रहा है, हो सकता है आसपास के सेलर को मार्केट निकालने की कोशिश कर रहा होगा, कुछ बायर को मार्केट ऐड वगैरह करवाना चाहता होगा, क्योंकि मार्केट ने इक्यावन दो सौ का कहीं ना कहीं एग्जैक्टली सपोर्ट ले रखा है। डायरेक्टली मे बी मार्केट बढ़ना नहीं चाहिए जिस प्रकार का मोमेंटम नजर आ रहा है। सेंसेक्स की बात करें तो इसने भी लगभग 82,000 से डायरेक्टली सपोर्ट मार्केट के अंदर ले रखा है। अगर इससे पहले भी अगर आप चार्ट देखो तो सिमिलर ही चार्ट बना हुआ है जैसा bank nifty का बना हुआ है। एक दिन मार्केट ऊपर चला गया, गैप डाउन ओपन होकर, अगले दिन गैप ओपन होकर मार्केट नीचे आ गया। तो जो लास्ट में उसको हमें पकड़ना पड़ेगा कि मार्केट ने क्या किया है। इसमें यहाँ पे अगर मार्केट घुमा के लाए तो अच्छा सेलर यहाँ पे हो सकता है। यहाँ पे आसपास के सेलर को मार्केट इस प्रकार की मोमेंटम करके निकाल देता है कि मार्केट नीचे गिरा, एक बार उनको निकाल दिया, उसके बाद आसपास के सेलर को अगर निकाल दिया होगा तो दोबारा से मार्केट गिर सकता है अगर ये सेलर पैसा लगाता है। इसे बड़ा कोई ऑपरेटर आ गया तो फिर धीरे धीरे करके मार्केट को ऊपर ले जाएगा, तो उस कंडीशन में हमारा लॉस वगैरह में भी हो सकता है। तो वो तो डिपेंड रहेगी मार्केट की सिचुएशन के ऊपर, लेकिन हमने थोड़ी बहुत क्वांटिटी को एक्स्ट्रा रख लिया है। एक्स्ट्रा लेने का रीज़न यही कि मार्केट में देखिए मॉर्निंग के अंदर तो एक मोमेंटम हो जाता है, उसके बाद मोमेंटम होता नहीं। तो मैं तो चाहता हूँ कि जो भी मोमेंटम हो थोड़ा अच्छा हो, प्रॉफिट बने लॉस बने, थोड़ा ठीक हमें मिल जाए, तो क्या होगा, टाइम कम लगेगा और हमें एग्जिट करने का मौका मिलेगा। अदरवाइज मार्केट में बैठे रहेंगे, बेवजह परेशान होंगे, स्ट्रेस मार्केट ज़्यादा देता है। क्योंकि स्ट्रेस इस बात से नहीं होता कि आपका प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ, प्रॉफिट लॉस को तो ठीक है कि हो गया चलो निकल गए, लेकिन उस चीज़ को बार बार जब हम देखते रहते हैं देखते रहते हैं, उस चीज़ से हमें ज़्यादा स्ट्रेस आता है। तो ट्रेडिंग देखिए ऐसी चीज़ है नहीं कि आप कंटिन्यू उस चीज़ को देखते जाओ देखते जाओ। ये तो ऐसी होती है कि ठीक है आपने 30-40 मिनट ट्रेड किया, उसमें कुछ बन गया, बहुत अच्छी बात है। उससे ज़्यादा जैसे जैसे हम टाइम देंगे ना, वो दिमाग के अंदर कुछ ना कुछ डालना शुरू कर देगा कि ये सही जा रहा है, ये गलत जा रहा है, तो वो प्रॉब्लम ज़्यादा नज़र आती है। नॉर्मली क्या होता है, जब मार्केट के अंदर मोमेंटम होता है 30 से 40 मिनट में ट्रेड आपका कट जाएगा। अगर मोमेंटम नहीं है, थोड़ा स्लो मोमेंटम है, तो आपको मैक्स टू मैक्स 2 घंटे लग सकते हैं मार्केट में मार्केट में। उससे अगर एक्स्ट्रा टाइम मार्केट ले रहा है ना, तो वो क्या करेगा, दिमाग को ख़राब करेगा। दिमाग ख़राब करने से मेरा क्या मतलब है, वो स्ट्रेस देगा, प्रॉफिट दे, प्रॉफिट नज़र आ रहा होगा तो आप ये देखो कि मेरा टारगेट बुक नहीं हो रहा, लॉस नज़र आ रहा होगा तो वैसे लगे, लगा रहेगा कि लॉस करेगा मार्केट, लॉस करेगा। तो वो सिचुएशन से बचने के लिए मैंने क्या कर लिया, कुछ क्वांटिटी वगैरह ऐड कर लिया। अदरवाइज हमें आवश्यकता नहीं होती, नॉर्मली ठीक ठाक हमें मोमेंटम मार्केट के अंदर मिल जाता है। लेकिन अगर मार्केट साइड में जाए तो थोड़ा प्रयास करना चाहिए हमारी तरफ से कि जितना भी मोमेंटम आए थोड़ा सेफली हमें मिल जाए। तो अभी ये चलने देते हैं, आराम से वेट करते हैं। ट्रेड वगैरह आपको समझ में आ गया होगा, देखते हैं मार्केट की कितनी प्रोबेबिलिटी हमारे अकॉर्डिंग चल पाती है। तो यहाँ पे देखिए हमें काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट नज़र आ रहा है। निफ्टी बैंक के अंदर कंटिन्यू हमें सेलिंग देखने को मिल रहा है। सेंसेक्स की बात करें तो यहाँ पे भी कंटिन्यू सेलिंग नज़र आ रहा है। 82,000 का भी इवन मार्केट ने ब्रेकडाउन कर दिया। तो अब देखिए जब मार्केट 2-3 दिन मोमेंटम नहीं कर रहा था तब ऐसा लग रहा था कि कहाँ पर बैठे हैं, गलत काम करें, बड़ा स्ट्रेस होता है मार्केट के अंदर। लेकिन जब ऐसा कोई ट्रेड हमें मिल जाए जहाँ पे डायरेक्टली मोमेंटम हो जाता है और या फिर अच्छा मार्केट के अंदर प्रॉफिट बन जाता है, तो दोबारा से मार्केट में दिल लगना शुरू हो जाता है कि हाँ हम सही जगह पे बैठे हैं, सही काम कर रहे हैं। तो वहाँ पे हमें थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है मार्केट के अंदर कि कभी-कभी क्या होता है जैसे 2-3 दिन मार्केट मोमेंटम नहीं करता तो मेरा भी मन करना शुरू कर देता है कि ऑप्शन बाइंग करना गलत, ऑप्शन सेलिंग करना शुरू कर दे। लेकिन ऐसे मोमेंटम में क्या होता है, ऑप्शन सेलर देखता ही रह जाता है, इतना अगर मैं यहाँ पे पुट लेता तो क्या क्या बन जाता, तो वो उसका माइंडसेट वहाँ पे ख़राब होता है। तो सभी को मार्केट धीरे धीरे कुछ ना कुछ देता रहता है, थोड़ा बहुत स्ट्रेस देता रहता है, थोड़ा बहुत खुशी देता खुशी देता रहता है। तो कभी खुशी कभी गम चलते रहेंगे हम, ऐसा कुछ मार्केट है आज का। तो अच्छी बात रही कि हमने सही ट्रेड मार्केट के अंदर बनाया, अच्छी जगह पे हमने पोजीशन ले ली और कुछ क्वांटिटी वगैरह भी ऐड मार्केट के अंदर कर लिया। लेकिन अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपनी पोजीशन को बुकिंग मार्केट के अंदर कर लेंगे। बुकिंग करने का रीज़न क्या, अभी देखिए इसका भी मार्केट डबल ट्रिपल कर सकता है, लेकिन बात यह कि हमने 2-3 दिन कुछ बनाया नहीं। एक दिन हमें क्या बनाना है उस चीज़ का मैटर नहीं करता मार्केट के अंदर। एक दिन हमारा अगर बाई चांस गलती से कोई बड़ा लॉस भी हो जाए ना तो उससे भी घबराना नहीं है। एक दिन वाला मार्केट में आप झेल जाओगे। लगातार जो चीज़ करोगे ना उस चीज़ के ऊपर आपको डेफिनेटली फोकस करना चाहिए, क्योंकि मार्केट काम कहाँ पे करता है कंटिन्यूशन में देखना चाहिए आपको कि आप क्या कर रहे हो। एक दिन आपने गलती कर लिया, कितनी भी बड़ी गलती कर लिया, कोई बात नहीं, उसको भूल जाओ, जो हो गया हो गया। लेकिन उसके लिए ध्यान रखना कि अकाउंट में ज़्यादा पैसा नहीं रखना रखना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा पैसा अगर एक दिन में चला गया तो फिर वो लंबे टाइम के लिए आपको परेशान करेगा। लेकिन अगर हम कम पैसे से एक दिन अगर कोई गलती भी कर देते हैं तो उस चीज़ की भरपाई हो सकती है मार्केट के अंदर। तो ये नए ट्रेडर के लिए, इवन ऑलरेडी जो ट्रेड कर रहे हैं उनके लिए आपको ये बात ध्यान रखना चाहिए कि ज़्यादा पैसा मार्केट में नहीं लगाएंगे, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन ही चलेंगे। हाँ, सेटअप को ज़रूर फॉलो करेंगे। जैसे आज हमने क्या देखा कि मार्केट के अंदर अपना सिंपल प्रोसेस था कि जो लास्ट में मोमेंटम है उसी को पकड़ लेते हैं। यहाँ पर अगर मार्केट को घुमाया तो कोई अच्छा ऑपरेटर यहाँ पे हो सकता है। इसी के अकॉर्डिंग हमने एनालिसिस वाला प्लान मार्केट के अंदर बना लिया था कि अगर थोड़ा बहुत गैप मिल जाए, इवन गैप डाउन में हम सेलिंग मार्केट के अंदर कर लेंगे। ये आपको कुछ अपसाइड का मोमेंटम नजर आ रहा है जो डायरेक्टली मार्केट ने किया है। वो रीज़न क्या हो सकता है कि यहाँ पे जो सेलर होते हैं ना उनको मार्केट एक बार परेशान कर देता है, क्योंकि ऑपरेटर को तो पता होता है कि उसे अपनी पोजीशन कट करना नहीं है, लेकिन हमारे जैसे लोग इस प्रकार के मोमेंटम को समझ नहीं पाते कि मार्केट ऐसा क्यों कर रहा है, मेरा प्रॉफिट कम हो गया, चलो मैं निकल जाता हूँ। और जैसे हम निकलते हैं मार्केट में दोबारा से मोमेंटम आ जाता है। तो ये चाल आपको मार्केट की पकड़नी पड़ेगी।
अदरवाइज देखिए अगर यहाँ पे किसी ने सेलिंग किया तो कितना अच्छा उसका प्रॉफिट हो जाता, ठीक है। लेकिन मार्केट की आदत होती है, पहले निकालता है, कुछ बायर को ट्रैप करता है, उसके बाद मार्केट गिरता है। तो इस प्रकार की बातों का आप ध्यान रखो, धीरे धीरे मार्केट आपको समझ में आएगा। लेकिन लॉजिक के साथ हमें समझना, मार्केट के अंदर डायरेक्टली हमें समझ में नहीं आएगा कि मार्केट ने ऐसा मोमेंटम क्यों किया। अभी भी देखिए गिर रहा है, लेकिन इस गिरने के पीछे हमें वो नहीं जाना कि गिर रहा है तो चलो बैठा रहता हूँ, ऐसा नहीं करना है। आपका अच्छा प्रॉफिट बन गया, हमें बार बार प्रॉफिट करना है। एक दिन तो समझ लो कुछ नहीं करना हमें, एक दिन के लिए कभी काम मत करना। ऐसे देखना कि मुझे दस दिन, एक महीने, एक साल में मैं मार्केट के अंदर क्या कर सकता हूँ, वो प्रोसेस अगर आप फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपको बेनिफिट मिलेगा। तो बहुत अच्छा प्रॉफिट बना, काफ़ी दिनों के बाद अच्छा लगा मुझे। धन्यवाद।